Welcome back to my channel. आज की हमारी वीडियो है कि प्रेगनेंसी में प्रेगनेंट लेडी को केसर दूद कब और कैसे पीना चाहिए? जैसे आपने बड़ी लेडी से सुना होगा कि प्रेगनेंसी में केसर दूद बहुत ही लाहेवद होता है. तो आज की हमारी इस वीडियो हम डिसकस करेंग केसर दूद कैसे लाहेवद होता है और इसको कितनी मतरा में पीना चाहिए? किस टाइम पे पीना चाहिए? और इसके फाइदे क्या है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को लेकिन वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीचे और वीडियो को लाइ प्रेगनेंट लेडी को रात को सोने से बहले पीना चाहिए, सुबह खाली पेट दूद को बिलकुल अवाइट करना चाहिए, क्योंकि खाली पेट पिया हुआ केसर दूद प्रेगनेंट लेडी को गैस की प्रॉब्लम कर सकता है, और प्रेगनेंसी में गैस कितनी बड़ी प् दूसरे केसर दूदूद का जो benefit है, वो क्या है? केसर दूदूद पीने से आपको morning sickness कम होती है, केसर दूद पीने से आपको धकावट कम होती है, आपकी अंदर जो iron और calcium की कमी है, उसको केसर काफी हद तक दूर करता है और एक चीज और जैसे कि आपने सुना ही होगा कि केसर दूद पीने से बच्चा गोरा और healthy पैदा होता है. इसमें कितनी सचाही है गोरा होने वाली यह तो हम नहीं जानते हैं. लेकिन बच्चा हईल्दी पएदा होता है क्योंकि केसर में होता है आरन और दूद में होता है कैल्चियम आप जब आरान और कैल्चियम का मेल होता है तो वह कितनी strong और powerful चीज होती है and healthy होती है महला के लिये वह आप खुद ही समझ सते हैं इसके इलावा जैसे कि आपने देखा होगा प्रेगनेंसी में अकसर आपको नीद नहीं आती तो एक गिलास केसर दूद सुने से पहले पीजी हो और देखिये कमाल कितनी अच्छी नीद आती है आपको रात को और अगर आप ब्लड प्रेशर की मरीज है अगर आपको प्रेगन में लाएं चीनी ना मिलाएं जैसे अपने देखा होगा प्रेगनेंसी में मुर्स्विंग्स के बहुत बढ़ी प्रॉब्लम होती है एक पल में आप घुश हो जाती है एक ही बल में आप चिटचरा फील करती है के ऐला कुंछ भी खाने को दिल करता है और एक Kings ज Surfे शिर नार प्रेगनेंसी में होती है बालों का जड़ना आपके बाल अगर बहुत जड़ रहे हैं तब आप डेली आप केसर दूद एक गिलास पियें सोने से पहले आपके बाल जड़ना भी काफी हग तक कम हो जाएंगे तो अब आपको पता चल गया होगा कि केसर दूद के है कितने सारे के सरदूद सिर्फ गोरा बच्चा पैदा करने के लिए ही नहीं होता बलकि प्रेगनेंट लेडी के लिए हर एंगल से बेनेफिशियल होता है तो अमीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और ऐसी वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रहे और चैनल को सब्स